हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब मेरी चैनल कलर्स अप साइन पे आप सभी का स्वागत थे तो फ्रंट्स, जिन लोगों ने मेरी चैनल को सब्सक्राइब किया है, उनको मेरा बहुत सारा थैंक यू आप ऐसे ही मेरे वीडियो को देखते रहें फ्रंट्स, मुझे जो प्रोड़क्ट पसंद आती है, वो मैं आपके साथ शेर करती हूँ, ताकि आपको भी ये प्रोड़क्ट फाइदे मंद हो सके आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ, बायो टिक की ये बायो मिल्क क्रीम जो बेबी के लिए है फ्रेंस ये बेबी क्रीम और्गेनिक है, बहुत ही माइल्ड है, 100% आयुरवेदिक है, इसमें पैराविन भी नहीं है ये बेबी क्रीम बेबी की स्कीन को मॉस्टराइजर करती है, अगर बेबी की स्कीन ड्राइ हो तो ड्राइनेस को और इरिटेशन को भी दूर करती है इस बेबी क्रीम को बेबी के साथ साथ मम्मी भी यूज़ कर सकती है इसमें नैचरल इंग्रिडियन्ट है जैसे की आप देख सकते हैं मिल्क, हनी, नीम, बादम तेल और सुरज मुखी सीड ओयल जो बेबी के स्कीन को हाइडरेट रखते हैं और मौस्टराइजर करते हैं ये बेबी क्रीम विंटर के लिए बेश्ट हैं आप इसे समर में भी यूज़ कर सकते हैं इस बेबी क्रीम में से इंक्रिडियन्ट की खुस्बू आती है इस बेबी क्रीम को कैसे लगाना है जब आप बेबी को नहाने के बाद आप बेबी के स्क्रीन पर इसे यूज कर सकते हैं हम बड़े भी इस बेबी क्रीम को यूज कर सकते हैं इस बेबी क्रीम को आप नाइका से या तो फिर फर्स्ट क्राइप पेसे भी मंगवा सकते हैं इस बेबी क्रीम की क्वांटेंटी 50 ग्राम है और इसकी प्राइस 65 रूपीज है अब मैं आपको इसका टेक्स्टर बताती हूँ ये देखें फ्रेंट्स बहुत ही लाइट है लगाते ही स्कीन में अब्जव हो जाती है ये देखें ये बेबी क्रीम और्गेनिक है आप इसे संसेटिव स्कीन वाले बेबी के बीबी पे भी यूज़ कर सकते हैं या तो फिर यूँ कह सकते हैं कि संसेटिव स्कीन वालों के लिए ये बेश्ट क्रीम है बड़ फ्रेंट्स इसमें SPF नहीं है तो फ्रेंट्स बच्चे की स्कीन काफी कोमल होती है इसलिए हमें छोटी-छोटी चीजों का ध्यान रखना पड़ता है क्यूंकि बच्चों की स्कीन पर पहुत जल्दी इंफेक्शन हो जाता है और कभी-कभी स्कीन पर रेसिस भी हो सकते हैं इसलिए हमें बेबी के लिए एक अच्छी प्रोड़क्त यूज करनी पड़ती है जो बेबी पे सूट करती हो अगर किसी क्रीम से बेबी को एलर्जी हो तो हमें उसे लगाना छोड़ देना चाहिए तो फ्रेंट्स आपको ये बेबी क्रीम कैसी लगी तो फ्रेंट्स ये बेबी क्रीम बहुत ही अच्छी है और संसेटिव स्कीन वालों के लिए भी काफी अच्छी है तो फ्रेंट्स आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा अगर आपको पसंद आया हो तो आप इसे लाइक किजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू